Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 23 की एग्जाम क्रैक करने के लिए आपके लिए जो सबसे बड़ा बैरियर है वो है एग्जाम का डर। हर एक NEET एस्पिरेंट के मन में एग्जाम से पहले यही डर बना रहता है, पेपर कैसा रहेगा, मैं पेपर कर पाऊंगा या नहीं, पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे, कहीं पेपर हार्ड तो नहीं आएगा। तो इस प्रकार के फालतू क्वेश्चन आपके दिमाग में आते रहते हैं। जिस स्टूडेंट ने इस डर पर काबू पा लिया वो इस एग्जाम को सफल कर जाएगा। पेपर ऐसा ही आएगा जो आप अभी तक प्रैक्टिस करते आ रहे हैं, क्वेश्चन वही है। पेपर हार्ड आएगा तो सभी के लिए हार्ड आएगा। तो फिर ये डर कैसा, ये फालतू का डर क्यों दिमाग में लिए बैठे हैं आप? निकाल फेंकिए इस डर को और ये सोचकर मेहनत कीजिए कि मैं इस बार सफल होऊंगा। दुनिया की कोई भी ताकत मेरा सिलेक्शन नहीं रोक सकती, क्योंकि मेरी तैयारी अच्छी है और मैं और भी मेहनत करूंगा। अभी इसके लिए काफी समय है। डर हावी होने से आत्मविश्वास कम हो जाता है, मगर आपको तो डरना ही नहीं है। एग्जाम का डर कैसा, क्योंकि क्वेश्चन तो वही है जिसकी आपने प्रैक्टिस कर रखी है, एग्जाम वही है जो आपने पहले दे रखी है, एग्जाम का सिलेबस, पैटर्न, टाइमिंग सब कुछ तो वही है, तो फिर डर किस बात का? डरो मत, हिम्मत से काम लो। ज्यादातर स्टूडेंट इस समय हिम्मत छोड़ देते हैं। जब एग्जाम नजदीक आती है उस समय हिम्मत छोड़ देते हैं। आपने हिम्मत बनाकर जंग लड़नी है और हम सब जानते हैं कि जंग डरकर नहीं लड़ी जाती बल्कि हिम्मत से लड़ी जाती है। डर वर्ड आपकी डिक्शनरी में होना ही नहीं चाहिए। आपको बहादुर बनना है, कायर नहीं। तो निकाल फेंकिए इस डर को और हिम्मत कर लो नीट रूपी जंग लड़ने की। आपको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता, ये मैं आपसे वादा करता हूं। दुनिया में मुश्किल नाम की कोई चीज नहीं होती है। बेशक आपके हौसले बुलंद होने चाहिए। आपने देखा होगा एट्थ टेंथ अटेम्प्ट तक लोग नीट क्रैक करते हैं क्योंकि वो हार नहीं मानते हैं। उनमें हौसले होते हैं, आत्मविश्वास होता है, मगर डर नहीं होता। आपको उसी रास्ते पर डर लग रहा है जिस रास्ते पर आप पहले गुजर चुके हैं, उसके बारे में आप अच्छी तरह से जानते हैं, उसके बाद भी आप डर रहे हैं। आपका ज्यादा समय नहीं लेते हुए अंत में यही कहना चाहूंगा कि एग्जाम से डरना नहीं है बल्कि मेहनत करनी है। अभी एग्जाम में 85 डेज का समय बचा है, ये समय सफिशिएंट है नीट क्रैक करने के लिए। इस समय में मेहनत करके सफल होते मैंने तकरीबन स्टूडेंट को देखा है। आप भी मेहनत करो, अवश्य सफल होंगे। Best of luck.